नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आप सभी का IFAS के यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। आज हम एक इंटरेस्टिंग टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो बहुत समय से मुद्दा भी बना रहा है और इस पे कई लोगों ने अपने अपने अलग-अलग व्यू दिए हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ origin of life की अर्थ में, मतलब अर्थ में पहली लाइफ कब आई और कैसे आई। और डेफिनेटली एक बहुत बड़ा मुद्दा रहा है कई सालों से। इसमें कई साइंटिस्टों ने बहुत सारे अपने अपने व्यू दिए हैं। समय समय पर जैसे जैसे स्टडी होते गई उस हिसाब से लोगों के व्यू आते गए, लोगों ने प्रूफ दिया, लोगों ने कॉन्ट्राडिक्शन दिया, कई लोगों को कई लोगों को क्रिटिसाइज किया। चलिए वो तो ठीक बात है, या फिर जैसे भी है, वो बहुत लोगों ने इस पे काम किया। उसी origin of life के ऊपर एक थ्योरी दी गई थी, द panspermia theory. इसके ऊपर आज हम बात करने वाले हैं और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग थ्योरी है दोस्तों। इसे सबसे पहले दो साइंटिस्टों ने दिया था जिनकी तस्वीर यहाँ पे है। ये दो साइंटिस्ट हैं, इनका नाम था क्रिक और ऑर्गेल। ये दो सर हैं जो बहुत ही अच्छे काम किए हैं इस panspermia theory के ऊपर। आइए हम बात करते हैं इन्होंने क्या कहने की कोशिश की। तो बेसिकली क्रिक और ऑर्गेल सर का कहना था कि जो लाइफ है अर्थ में फर्स्ट टाइम कैसे आई है, तो इनका कहना था अर्थ में first time life as a seed दूसरे प्लेनेट से आई है और उस सीड ने शुरुआत किया कि अर्थ में लाइफ कैसे बनी। तो वो सीड ने शुरुआत किया और उसी ने लाइफ को पूरा बढ़ाया है अर्थ में, जो आज हम इतने सारी डाइवर्सिटी देख रहे हैं। क्या कहा उन्होंने, तो क्रिक और ऑर्गल इन दोनों सर का कहना था कि अर्थ में जो लाइफ आई है वो एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल है। क्या मीनिंग होता है एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल का? तो एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल बोलने का मतलब ये है कि एक्स्ट्रा मतलब बाहर से और टेरेस्ट्रियल मतलब किसी दूसरे प्लेनेट से, ये सेंस निकलता है। मतलब कि लाइफ किसी दूसरे प्लेनेट से आई है एज अ सीड और हमारे अर्थ पर लाइफ की शुरुआत की है उसने, ऐसा बोला गया। और कई बार ऐसा बोलने का मतलब भी होता है कि कॉस्मोजोइक थ्योरी भी एक है या कॉस्मोजोआ भी बोला गया कई बार। उसके अकॉर्डिंग ये कहना है कि हमारे अर्थ पर जो लाइफ है वो एज अ एलियन के तौर पर आई है। एलियन मतलब वही किसी दूसरे प्लेनेट से कोई सीड आई या कोई पार्टिकल आए, उसने लाइफ की शुरुआत कर दी, ठीक है। तो एज अ एलियन उसके बात हो रही है। यहाँ जो दिख रहा है वैसा तो एग्जैक्टली नहीं हुआ होगा, ये जस्ट मैंने एनिमेटेड करने के लिए, इसको इंटरेस्टिंग बनाने के लिए ऐसी फोटो डाल रखी है, ऐसे तो बिल्कुल नहीं है। एक इमेजिनरी बात है ना कि एलियन मतलब ऐसे दिखने वाले, जस्ट because. चलिए इसके आगे हम बात करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है।
आ, क्रिक और ऑर्गेल ने ये कैसे बोला और इसके पीछे क्या खास बात बताई, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आइए जानते हैं। ये जो खूबसूरत लेक देख रहे हैं आप, ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। ऑस्ट्रेलिया में ये इस लेक का नाम है मर्चिसन लेक, और इसी मर्चिसन लेक में एक मीटियोरॉइड फॉल ऑफ हुआ था। उस मीटियोरॉइड का इस लेक में गिरने से उस मीटियोरॉइड को नाम दे दिया गया मर्चिसन मीटियोरॉइड। और जब उस मीटियोरॉइड की स्टडी की गई तब ये पाया गया कि उसमें ऐसे ऐसे मॉलिक्यूल थे जो लाइफ में, मतलब जो हमारे अंदर है, वो सारे मॉलिक्यूल अप्रोक्सीमेट उसमें पाए गए। तो चलिए हम जानते हैं कि वो मीटियोरॉइड इतना खास क्या था जिसने बताया कि लाइफ किसी दूसरे प्लेनेट से आई है। आइए देखते हैं। और वो इसी लेक में गिरा था और इस लेक के नाम की वजह से उसका नाम दिया गया मर्चिसन मीटियोरॉइड। ठीक है, ये वही मीटियोरॉइड है। अब उस लेक से निकालकर म्यूजियम में रख दिया गया। अगर आप देखेंगे यहाँ पास तो आपको दिखाई दे रहा होगा ये जो, ठीक है, यहाँ पास उसमें डिटेल भी लिखा है कि ये ऑस्ट्रेलिया में है, फैल कब हुआ था, 1969 में हुआ था, सितंबर 28 में, ऐसे कुछ बातें लिखी गई है उसके डिटेल के बारे में। ठीक है, तो जब इसको टेस्ट किया गया तो हमें जो लाइफ के लिए बेसिक नीड्स होती हैं, मान के चलिए कि वो बेसिक नीड्स की क्या-क्या है पॉइंट मैं बताता हूं। जैसे कि प्यूरिन्स, पायरिमिडीन्स, ये डीएनए में बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं। साथ ही साथ अमाइनो एसिड्स, शुगर्स, ग्लिसरॉल्स, ये सारे मॉलिक्यूल इस मीटियोरॉइड्स में मिले जब इनको टेस्ट किया गया। इसके बेसिस पर क्रिक और ऑर्गेल ने कहा कि जो लाइफ है किसी दूसरे प्लेनेट से आई है। लेकिन अगर आप आपको इसको गलत साबित करना है तो सबसे पहले करना क्या होगा, आपको ये ढूंढना होगा कि हमने पूरी गैलेक्सी, पूरी यूनिवर्स को स्टडी कर लिया है और हमें इस मीटियोरॉइड से मिलता जुलता कोई भी प्लेनेट या कोई भी ऐसा जिस गैलेक्सी जिसमें ये मिला हो, तो हमने सब गैलेक्सी या सब प्लेनेट पे ये फाइंड आउट कर लिया और हमें पता चला कि ऐसा कोई मीटियोरॉइड ही नहीं है, तब जाके ये थ्योरी गलत हो सकती है। लेकिन एक बात ये भी हो सकती है कि अगर आपको प्रूव करना है या इसको सपोर्ट करना है कि ये थ्योरी बिल्कुल सही है, तो आपको एक ऐसा प्लेनेट ढूंढ के लाना होगा जो इस मीटियोरॉइड से मिलता जुलता या उस उस प्लेनेट में सेम टू सेम ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं, ताकि हमें प्रूव करने के लिए मिले कि ये सही है या गलत है। ये तो बस उस मीटियोरॉइड्स का उस लेक में फॉल ऑफ फॉल हुआ और उसको टेस्ट किया गया तो ये पाया गया, उसके बेसिस पर ये थ्योरी दी गई, दी panspermia theory. क्योंकि हमें क्या माना जाता है कई बार कि लाइफ में जितने कॉन्ट्राडिक्शन दिख रहे हैं वो हम क्यों माने जब सीधा सीधा दिख जा रहा है कि ये जो मीटियोरॉइड है इसमें बहुत सारे मॉलिक्यूल हैं, तो इसको बेस मानते हुए क्रिक और ऑर्गेल का ये कहना था कि लाइफ किसी दूसरे प्लेनेट से आई है। लेकिन अमूमन मुद्दा यही है ना कि फिर वो फर्स्ट लाइफ वहां कहां से आया होगा, और फर्स्ट लाइफ को समझाने में ये थ्योरी अभी भी असफल है या असमर्थ है। लेकिन ये थ्योरी बस इस बेसिस पर प्रूव करती है कि उस मीटियोरॉइड्स में रिक्वायर्ड अमाइनो एसिड्स थे या फिर प्रोटीन्स थे, जो इनडायरेक्टली सबूत देती है जो हमारे सेल के या हमारे बॉडी में भी है। इस वजह से ये थ्योरी origin of life को किसी एक तरीके से ये सिखाती है कि हमारे अर्थ में जो लाइफ है वो किसी दूसरे प्लेनेट से आया है, ठीक है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि ये नहीं, दूसरे प्लेनेट से लाइफ नहीं आया है, तो मैंने जो बोला कि आपको वो प्रूफ करना होगा कि हमने सारे प्लेनेट स्टडी कर लिए, सारे गैलेक्सी स्टडी कर लिए, हमें तो कहीं ऐसा नहीं मिला। या फिर किसी को सपोर्ट करना है या फिर एकदम दावे के साथ कहना है तो डेफिनेटली आपको ऐसा प्लेनेट भी ढूंढना पड़ेगा। तो फिलहाल हम आई थिंक दोनों चीज कर तो इतनी आसानी से बिल्कुल भी नहीं सकते हैं, क्योंकि सोचिए मल्टी यूनिवर्स है, मल्टी यूनिवर्स में एक यूनिवर्स हमारा है, उसमें से करोड़ों स्टार्स हैं, करोड़ों अरबों स्टार्स, उसमें से एक हमारा प्लेनेट है अर्थ, और बाकी सोचो कितने सारे प्लेनेट होंगे। इतना आसान नहीं होगा। इसलिए कई बार ऐसा होता है कि एक थ्योरी के एज अ थ्योरी एक्सेप्ट कर लिया जाए या एज अ थ्योरी हम evolution में पढ़ लेंगे कि फर्स्ट लाइफ किसी दूसरे प्लेनेट से आई है एज अ सीड और उसने लाइफ की शुरुआत की है। तो दोस्तों कैसा रहा जरूर कमेंट बॉक्स में अपनी बात और अपने विचार आप साझा करिएगा, और इसी तरीके के इंटरेस्टिंग टॉपिक के लिए हम मिलते रहेंगे जल्द जल्द, ठीक है। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।